हेलो फ्रेंड्स एक बार फिर से मैं यूदिष्ठिर महतूर आप सबका अपने यूट्यूब चैनल पे वेल्कम करता हूं स्वागत करता हूं आज मैं एक ऐसी सूचना आप लोग किसे सेयर कर रहा हूं जो कलाकार के लिए बहुत ही फाइदे मन्द है एक ऐसे कलाकार के लिए जो गाईगी के छेतर में अपने आपको अस्थापित करना चाते है अपना एक बहतर सिंगिंग करियर बरना चाते है उसके लिए यह बहुत ही फाइदे मन्द है आज का मेरा सीड़शक है How to start your singing career in Hindi मतलब कि आप अपने singing career को यानि कि गायकी के छेत्र को कैसे आगे बढ़ाए और कैसे अपने आपको एक बहतर singer के रूप में industry में अस्थापित करें सबसे पहले ज़रुरी चीज़ जो है वो यह है कि अगर आप संगीत में रूची रखते हैं एक अच्छे गायक के रूप में उभरना चाहते हैं तो सीखना सुरू कर दिजे एक अच्छे गुरू से एक अच्छे संगीत सिक्षक की तलास करें और उनसे सीखना सुरू कर दिए क्योंकि बिना आप एक अच्छे गुरू से जुड़े आगे नहीं बढ़ सकते हैं जब तक आप अपने प्रतिभा को बहुत ज़ादा मतलब की पॉलिस करकर के करकर के उसको रियाज करकर के जब तक एक बड़ा दायरा में नहीं फ्यालाएंगे कि अपनी प्रतिभा को तब तक आप एक अच्छे गायक की रुप में उभर नहीं सकते हैं आज कल के गायक क्या करते हैं कि थोड़े से सीखें और तुरंती वीडियो रिकॉर्डिंग या ओडियो रिकॉर्डिंग शुरू कर देते हैं जिससे उनका ही नुक्सान होता है वैसा नहीं करना है सबसे पहले आप एक अच्छे गुरू से सीखें और मेरा मानना है कि आप लगातार सीखते रहें क्योंकि कभी ऐसा नहीं है कि जो आप सीखेंगे वो आपके लिए फायदे मन नहीं होगा तो सबसे पहले एक अच्छे गुरू से सीखें जब आपको लगने लगे कि अब मैंने इतने सालों तक सीख लिया है आपके ग प्रोग्राम्स या रिकॉर्डिंग वगराई यह सब कुछ काम करके आप को सीख करना चाहिए ताकि लोग धीरे धीरे आपको जानने लगें तो सबसे पहले आप यह करें कि एक अपने आपका पहचान बनाए कि आप किस तरह के सौंग गा सकते हूות है कोई लव सबसे पहले पहचाने और उसी हिसाब से अपने प्रतिभा को आगे बढ़ाएं और उसी तरह के सौंग्स आप ज़्यादा गाएं ताकि पब्लिक आपको उसी तोर पे ले और आपके सौंग्स को सुनकर इंजोई करें दूसरा आता है कि जब आप इतना काम करने लगे तो सबसे पहले मुजिशन्स या लोकल बैंड्स को चुने या खुद का एक लोकल बैंड्स बनाएं ताकि उसके साथ आप प्रैक्टिस भी कर सके और उसी के साथ आप पूरे all over जहां परफॉर्मेंस के चाहना चाहते हैं वहां जा सकते हैं इसके लिए अगर खुद का बैंड बनाना चाहते ह जो आपके लिए comfortable हो, आप से काम करने के interested हो या फिर दूसरे के bands में, newspaper वगरा में या फिर जिनका link अप उनके संपर्ग में जाए और उनसे जुड़े अगला step जो है वो ये है कि आप हमेशा ये सोचे कि सीखना गभी भी छोड़ना नहीं है और अपने गुरु के संपर्ग में हमेशा बने रहे हैं उसके बाद आप धीरे धीरे अपना समाज में अपनी एक अलग पहचान बनाए कि आप किस तरह के स्क्राइब गाते लोग आपको समझे लगेगे जानने लगे पहचानने लगे तो धीरे जीरे आप प्रसिद होने लगे उसके बाद फिर जब इतने साथ स्टेज प्रोग्राम्स या फिर कुछ अलबंस करने के बाद उन्स अलबंस को बड़ी-बड़ी जो कंपनी होती है या बड़े-बड़े फिल्म प्रोडूसर आने सुनाए अपनी प्रतिवा उन्हें बताएं दिखाएं ताकि वह समझे के हो सकता आपको वह एक अच्छा काम दे सकते हो यह सब जब हो जाए अगर इनसे भी नहीं हो पारा है तो आप पब्लिक प्लेसेस में अपने बैंड्स के तुरू गाना शुरू करते हैं चाहे श नियी काम मिलने का उसर प्राप्ठवाड पिर एक बात जरूरू तो सुच delve कि कि दुनिया में काम सबस्व स्यादा हैं काम अगर आप करोगे तो जारसे बाते के आगे पैसे कमाऊ गए हैं अशल नहीं कि आप काम करते हो काम करते हो पैसे नहीं कमाओगी तो इस तरह से आगे बड़े फिर हो सकता है बहुत सारे ओडिशन भी आजकल होने लगे हैं सिंड्बंग टैलन्ट को ले कर तो उस सब में भी आप हाथ दाशमा सकते हैं ताकि हो सकता है किउनमें chan हो गया तो पिर हागे आपकी महनत और किसमत से बहुत आगे जा सकते हैं उसके बाद ये करने के बाद अगर अगर आपको लए कि नहीं मेरा खुद का वैब साइट सो या खुद का ऑनलाइन प्रोमोशन चैनल हो जिससे आप अपने सौंग्स को प्रोमोट कर सेके तो वो भी आप कर सकते हैं ताकि ल देखें तो वो भी कर सकते हैं और इस तरह से आप आजकल तो धेर सारे ऑनलाइन प्रोमोशन्स चैनल हो चेके हैं यूट्योब फेस्बूक है ट्विटर हैं गूगल प्लस है यानि कि लोगों से जुणने के लिए बहुत सारे साधने आप उन सबका इस्तिमार कर सकते हैं ज साथी प्रोग्राम से वह रहा हो या फिर दूसरों से रेक्टर प्रोडूसर से काम के बात हो तो उन सब का मैनेज हो ही करें तो इस तरह से आप अपने आपको एक गायक की रूप में अपने सिंगिंग करियोर को एक रास्ता दे सकते हैं और खुद को स्थापित कर सकते हैं इस तरह से एक लक्ष बना कर चलें ऐसा नहीं कि थोड़ा बहुत सी के फिर यह कर रहें वो कर रहें क्यूंकि क्लाकार जो होता है यह एक बहुत ही संगर्शील छेतर हैं कलाकारी करना कोई आम बात नहीं है आप कुछ भी करें कुछ भी मानें लेकिन आप अगर यह सोचते ह हैं कि हम आएं और तुरंत इसमें काम्याबी मिल जाईए बहुत कलाकार ऐसे हैं जिनकी लाइफ और उम्र बीत कही है इनी चीजों में फिर जाके बहुत कई सालों की महनत के बाद काम्याबी मिली है तो बस इंतिजार करें महनत करें और हमेसा रियाज करतें रियाज को कभी छोड़े ने बाकी आपकी किस्मत और महनत से आप कितने आगे जा सकते हैं यह समय के इंतिजार से पता चलेगा तो दोस्तों अगर आपका मेरा यह यूट्यूब चैनल पसंद है इसमें मैं इस सब्सक्राइब करें ताकि मुझे भी उत्सायत मिले पुरुद्शान मिले और लाइक शेयर कमेंट जरू करें धन्यवाद हलो फ्रेंड्स एक बार फिर से मैं योदिश्टिर महतू आप सब का